Hello and welcome back to my channel. तो आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाली हूँ पुराने सॉल से कुर्ती बनाना। तो आप किसी भी पुराने सॉल दुपट्टे से कुर्ती बना सकते हो, इसे reuse कर सकते हो। तो मेरे पास ये पुराना सॉल पड़ा था तो मैं इसमें कुर्ती बनाऊँगी। तो मैंने इसे ओपन कर लिया है प्रॉपर से। तो इसमें आप देख सकते हैं दो होल दे रखे हैं जो कि कभी जल गई होगी ये सॉल। तो उसको ध्यान में रख के मैं इसे फोल्ड करूँगी। तो मैं इसे करने वाली हूँ फोर फोल्ड में, क्योंकि दोनों पार्ट हम एक साथ कट करेंगे। तो इस तरह से हमने इसे फोल्ड करना है ताकि जो वो होल्स हैं वो ना आए इसमें। तो मैं इस तरह से आड़े में इसे फोल्ड करूँगी। आप चाहें तो सीधे में फोल्ड करके कुर्ती को बनाएं। तो बॉर्डर के लिए मैं नीचे की ओर से लूँगी। तो फोर फोल्ड मैंने कर लिया है।
दोनों पार्ट एक साथ निकालेंगे।
और अपनी ओर हमने बंद साइड ली है और बाकी साइड से जो बच रहा है कपड़ा उसमें हम स्लीव कट करेंगे बाद में। तो अपनी ओर हमने बंद साइड लेनी है। यहाँ से नीचे की ओर बॉर्डर है तो नीचे की ओर से हम लेंथ लेना स्टार्ट करेंगे कुर्ती की। तो जितनी लेंथ लेनी है मुझे उसमें डेढ़ इंच मैं प्लस करूँगी, क्योंकि मैं ये कुर्ती सिलाई वाली बनाऊँगी, तुरपाई वाली नहीं बनाऊँगी, क्योंकि ये कपड़ा बहुत मोटा है तो तुरपाई भी अच्छी नहीं लगेगी। तो मैंने रेडी लेंथ में डेढ़ इंच प्लस कर दिया है फोल्ड करने के लिए और ऊपर stitching के लिए। चौदह इंच पे मार्क किया है कमर की लेंथ के लिए, इक्कीस इंच पे मार्क किया है हिप राउंड की लेंथ के लिए। पौने सात में हम आर्मोल के लिए मार्क करेंगे, क्योंकि बैक नेक मैं बनाने वाली हूँ थ्री इंच का। सभी निशान को बराबर कर लेंगे। उसके बाद हम शोल्डर लेंगे तो शोल्डर मैं सात इंच पे लूँगी। ये हम बैक नेक के अकॉर्डिंग लेते हैं शोल्डर और आर्मोल। यहाँ से भी सात इंच लेंगे ताकि दोनों उन पर नीचे बराबर रहे और इस तरह से मिला देना है। आर्मोल शोल्डर हम बैक नेक के अकॉर्डिंग लेते हैं। उसके बाद चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेंगे, जो भी मेज़रमेंट रहेगा। यहाँ पे कमर का फोर्थ पार्ट, यहाँ पे हिप राउंड का फोर्थ पार्ट लेना है। और जितना हमने हिप राउंड लिया है उतना ही हमने घेरा लेना होता है। आप कम या ज़्यादा कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। उसके बाद सभी निशान को जॉइंट कर देंगे। डेढ़ से दो इंच आप मार्जिन ले सकते हो, पर नीचे की ओर से मैं कम लूँगी मार्जिन, क्योंकि मुझे सिलाई वाली कुर्ती बनानी है। बाकी हिप राउंड और कमर की तरफ से मैं थोड़ा सा ज़्यादा लूँगी मार्जिन। इस तरह से आपको मार्जिन ऐड कर लेना है लूजिंग के लिए। यहाँ पे वन इंच पे बैक आर्मोल का शेप देना है। तो जो बैक में नेक थ्री इंच के होते हैं, छोटे होते हैं, उसमें इस तरह से गोलाई की जाती है आर्मोल की। तो यहाँ पे वन इंच पे बैक आर्मोल का शेप दिया है। उसके बाद नेक की विड्थ देखेंगे तो मैं रखने वाली हूँ साढ़े तीन इंच नेक की विड्थ। और जो लेंथ रहेगी वो टोटल लेंथ रहेगी नेक की सेवन इंच। तो इस तरह से सेवन इंच पे एक मार्क कर लिया है मैंने। अब ऊपर की ओर से मैं साढ़े चार इंच पे एक मार्क कर लूँगी।
और इस तरह से एक बॉक्स बना लूँगी। इसमें हम राउंड शेप की गोलाई कर देंगे। जैसे रेडीमेड कुर्ती में हती, रेडीमेड कुर्ती में जैसे आता है नेक, उस तरह का हम बनाएँगे। यहाँ पे कट लगाएँगे इस तरह से। हाफ़ इंच का तिरछा तिरछा मार्क किया है मैंने। और उसके बाद यहाँ पे हाफ़ इंच हम शोल्डर डाउन करते हैं, जो बैक नेक छोटे होते हैं उनमें। और हाफ़ इंच तिरछा करते हुए अंदर की ओर मार्क करेंगे और गोलाई करेंगे फ्रंट आर्म होल की। हमें अभी नेक की cutting नहीं करनी है, बस नॉर्मल cutting कर दी है मैंने, आप देख सकते हो। यहाँ पे कट लगाएँगे। नेक की cutting हम फ्रंट पार्ट में करेंगे, इसलिए बैक पार्ट को हटा देना है। फ्रंट पार्ट को डबल फोल्ड में रख के फ्रंट आर्म होल की cutting कर देनी है। अब हमने स्लीव के लिए कपड़ा फोल्ड करना है, तो हमने ध्यान में रखना है कि जो होल्स है ये स्लीव में ना आए। तो इस तरह से मैं इसे फोल्ड करूँगी, दोनों स्लीव में अलग अलग निकालूँगी ताकि मेरी स्लीव बन जाए और ये होल्स भी ना आए उसमें। तो दोनों साइड से इस तरह से मैंने फोल्ड कर दिया है, आप देख सकते हो। और इस तरह से फोल्ड करने के बाद एक बार ये और हम फोल्ड कर लेंगे। तो हमारा फोर फोल्ड में ये कपड़ा हो गया है। इसको ध्यान से देखना है आपको किस तरह से मैंने इसे फोल्ड किया है। उसके बाद जो भी रेडी लेंथ है उसमें हमने डेढ़ इंच प्लस करना है और एक्स्ट्रा कपड़ा हमने कट कर देना है। तो जैसा कि आप देख रहे हो ये बॉर्डर तिरछा है, मेरे उसमें सीधा नहीं आ रहा है, तो मैं इसको फोल्ड करने में लगा दूँगी, इसको मैं नहीं रखूँगी बाहर की ओर। तो 16 इंच पे मैंने मार्क कर लिया है। जितनी भी स्लीव है उसमें हमने वन इंच प्लस करके लिया है। डाउन करेंगे थ्री इंच पे, क्योंकि हम स्लीव भी फोल्ड करेंगे, तुरपाई नहीं करेंगे, सिलाई लगाएँगे। थ्री इंच पे डाउन किया है मैंने। अब यहाँ पे आती है बारी आर्मोल का आधा लेना है। ये आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी देखना है, क्योंकि यहाँ पे आर्मोल का आधा लेना होता है तभी फिटिंग आएगी स्लीव की। यहाँ पे बॉटम का आधा लेना है और दोनों निशान को मिला देना है। आर्मोल को बहुत ज़रूरी लेना होता है फिटिंग में, वरना लूज़ हो जाता है। दोनों गोलाई कर देनी है, कट कर लेना है स्लीव को। अभी हमने एक ही गुलाई करी है cutting, क्योंकि हमने दोनों स्लीव अलग तरह से फोल्ड किया है, जैसा कि आप देख सकते हो। अब हम इन दोनों स्लीव को ओपन करेंगे और दोनों की सीधी साइड अंदर की ओर रखते हुए हम इस पर रख देंगे। दोनों स्लीव को इक्वल रखते हुए हम इसकी गोलाई की करेंगे cutting कुछ इस तरह से। पहले हमने इसलिए नहीं की cutting. अब हम stitching करेंगे तो नेक बनाएँगे। नेक के लिए हमने डबल फोल्ड में कपड़ा रखा है। हम इसे बुकरम वाला नहीं बनाएँगे क्योंकि ये बहुत मोटा हो जाएगा। तो हमने डबल फोल्ड में कपड़ा रख दिया है और डबल फोल्ड में ही हमने फ्रंट पार्ट को रख दिया है। अब जो हमने शेप दी थी नेक की उसको हम कट कर लेंगे। और एक चीज़ ध्यान रखनी है, दोनों की वन साइड एक, एक ही तरफ रहनी चाहिए। इस तरह से हमने कट कर लिया है प्रॉपर शेप को नेक की। उसके बाद डेढ़ से दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लेते हुए हम कट कर देंगे। तो ये हमारी नेक की शेप बन गई है, हमें बुकरम की ज़रूरत नहीं पड़ी है। और इसको राइट साइड से रखेंगे कुछ इस तरह से, जो शेप है उसी शेप में हमने सिलाई लगा के स्टार्ट करना है।
और जहाँ पे कॉर्नर आएँगे वहाँ पे हम बाद में कट लगाएँगे। तो यहाँ पे हमने सिलाई लगा लेनी है। तो सिलाई लगाने के बाद कट लगाने हैं पूरे नेक पे, अदरवाइज़ ये फोल्ड नहीं होगा। कट लगाने के बाद इस तरह से फोल्ड करेंगे। तो आप चाहें तो इस कपड़े की पाइपिंग भी निकाल सकते हैं या या फिर आप प्रॉपर फोल्ड कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे पाइपिंग निकाल ली है और दूसरी साइड से आप देख सकते हो मैंने प्रॉपर इसे डबल फोल्ड किया है। बाद में मैं इसमें तुरपाई कर लूँगी। अब आती है बैक नेक की बारी। तो बैक नेक पे इस तरह से आपको मेज़र करना है, दोनों के शोल्डर इक्वल रहने चाहिए। तो शोल्डर की तरफ से मैंने रखा है, बाकी दो मार्क किए हैं, एक उसको टच करते हुए और एक थोड़ा सा हाफ इंच के गैप पे। तो जो हाफ इंच का गैप है वहाँ पे हमने नेक की विड्थ रख के कट कर दिया है। लेंथ हमने थ्री इंच रखी थी। यहाँ पे और एक पट्टी कट करेंगे नॉर्मली। अब इसको राइट साइड से रख देंगे और एक पट्टी को खींचते हुए हल्का सा रखना है। अब कट लगा देंगे इसके ऊपर। कट लगाने के बाद इसे सिंपली फोल्ड कर देना है हाफ इंच तक इस तरह से। उसके बाद हमने एक्स्ट्रा कपड़ा कट करना होता है। जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है तभी ये फोल्ड होगा, अदरवाइज़ ये फोल्ड नहीं होगा। अब हमने इसके ऊपर रख देना है फ्रंट पार्ट को। दोनों की राइट साइड अंदर की ओर रहेगी। शोल्डर को करना है जॉइंट। जब आप शोल्डर जॉइंट करोगे ना तो ये नेक जो है बैक वाला इसके ऊपर फोल्ड करना है। पहले आपको शोल्डर जॉइंट करने हैं, फिर आपको नेक फोल्ड करना है। अब आपको दोनों साइड इक्वल मार्क कर लेना है। इस तरफ के जो मार्क थे वो दूसरी साइड भी हमने छाप लिए हैं और साइड की हमने करनी है फिटिंग। और नीचे की ओर से इस तरह से हमने ये फोल्ड कर देने हैं, डबल फोल्ड करना है। साइड से भी आपको डबल फोल्ड करना है कुछ इस तरह से। तो यहाँ पे हमने दोनों साइड से चाक भी डबल फोल्ड कर लेने हैं, नीचे की ओर से भी। उसके बाद हमने जो स्लीव का नीचे का एरिया है इसे भी हम बारीक फोल्ड करेंगे, डबल फोल्ड करेंगे, क्योंकि हम सिलाई वाली कुर्ती बना रहे हैं। अब हमने करनी है स्लीव को अटैच। यहाँ से आपको आर्मोल का आधा लेना है, ये मैं हर वीडियो में बोलती हूँ। यहाँ पे आपको बॉटम का आधा लेना है और उसके बाद दोनों निशान को आपस में कर देना है जॉइंट। उससे पहले आपको इस तरह से भी चेक कर लेना है, अगर आप आर्मोल का आधा नहीं ले रहे हो तो आपको ये कुर्ती का आर्मोल इस तरह से मेज़र करके देख लेना है। तो दोनों मेथड से मेरा इक्वल आया है, जैसा कि आप देख सकते हैं। और इस तरह से हमने लगा देनी है सिलाई इस पर। सिलाई लगाने के बाद आपको टर्न कर लेना है। अब आपको दोनों राइट साइड के पार्ट इस तरह से पकड़ने हैं अंदर की ओर से और दोनों जॉइंट को इक्वल करते हुए आपको पकड़ने हैं। शोल्डर आपको ऊपर ध्यान रखना है, स्लीव के सेंटर पे आना चाहिए जो शोल्डर वाली सिलाई है। और इस तरह से दोनों को पकड़ना है, पूरे राउंड पे हमने कर लेनी है सिलाई। तो हमने इसको गोलाई में स्लीव को जॉइंट करना है और दोनों स्लीव आपको देख लेनी है।
उसके बाद stitching होने के बाद ये कुछ इस तरह से नज़र आने वाली है कुर्ती मेरी। तो जैसा कि आपने देखा, मैंने इसे पुराने रिजेक्टेड सॉल से इसको बनाया है। आप भी इसी तरीके से बना सकते हो। तो आप इसका नेक देख सकते हो, स्लीव वगैरह मैंने अभी इस पर प्रेस नहीं किया है। और उसके बाद नेक पे भी मैंने अभी तुरपाई नहीं किया है, बाद में करूँगी मैं। तो स्लीव वगैरह आप इसकी देख सकते हो गाइस, कैसी लगी आपको ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फुल stitching होने के बाद मैंने इसे वेयर करके भी देखा है, तो आप देख सकते हो पहनने के बाद भी कुछ इस तरह से नज़र आ रही है ये कुर्ती। आप हमारे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हो, Instagram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन box में मिलेगा। सो गाइस, आप भी मेरी तरह पुराने रिजेक्टेड शॉल दुपट्टे से इस तरह की कुर्ती बना सकते हो, reuse कर सकते हो। एंड तक वीडियो देखने के लिए thank you.